Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak and uh, I welcome you all on the largest YouTube platform for civil service preparation. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Pratik Nayak है, अनअकैडमी का टॉप एजुकेटर और आपके साथ यहाँ पे इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के ऊपर जुड़ा हूँ। हम लोग कर रहे थे ncert. ncert के अंदर पिछले क्लास में buddhism को डिस्कस किया था। आज जो हमारा सेशन रहेगा बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि आज के सेशन के अंदर हम लोग buddhism के साथ साथ जो buddhism का पार्ट कंक्लूड किया था वहाँ से आगे चलेंगे and then we'll be going and discussing towards the Puranic Hinduism. तो आज मैं आपको जो भी पढ़ाने वाला हूँ वो पुराण के बारे में पढ़ाने वाला हूँ। पुराण के अंतर्गत जो आज का मॉडर्न डे हिंदुइज्म का डेवलपमेंट कैसे हुआ उसकी कहानी बताऊंगा और मेनली हम लोग ncert सेंट्रिक रहेंगे। Will be discussing the topics related to NCERT और ncert के अंतर्गत आज का जो भारत का हिंदुइज्म है उसका कैसे डेवलपमेंट हुआ उसके ऊपर चर्चा करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Let us start the session today. In fact मुझे आपको cultural developments in ancient India पिछले क्लास के अंदर मैंने आपको बताया था और मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि भाई कल्चरल ट्रेडिशंस की बात करेंगे हम लोग भारत के अंदर सर, है ना, प्राचीन भारत में तो बहुत लंबे समय से डेवलप होने की शुरुआत हुई। buddhism और जैनिज्म एक्चुअली मूलतः से ये कल्चरल ट्रेडिशन का ही पार्ट था सर, है ना। सो, अगर आपको याद होगा तो we had discussed actually this traditions as a part of the cultural development in ancient India, है ना। तो 600 बीसी से लेके 600 सीई तक, है ना, भारत में 6 सेंचुरी बीसी से लेके 6 सेंचुरी सीई तक का जो पीरियड है, इस पीरियड में जो भी सांस्कृतिक बदलाव हुए उसको हमने अभी तक देखा सर, है ना। तो buddhism जैनिज्म इसी का ही पार्ट है। एक्चुअली मैंने उसको थोड़ा और एक्सट्रैक्ट करके पढ़ाया आपको, क्योंकि ये पढ़ाने का इंटेंशन यही था कि आप यहाँ से ncert कर दीजिए अच्छी तरह से एंड then जो फर्दर उसका ग्रोथ है वो आप मेरे प्लस कोर्सेज के ऊपर आओगे या आप इनफैक्ट है ना रेफरेंस बुक्स को पढ़ोगे तो भी आपको मिलेगा, प्रीवियस के क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो वहां से भी आपका बहुत सारा सॉल्यूशन हो जाएगा। चलिए सर, ठीक है, तो let's start this session today. मैंने आपको कल्चरल ट्रेडिशंस के अंतर्गत वैदिक ट्रेडिशंस के बारे में बताया था सर, है ना। और वैदिक ट्रेडिशंस में इनफैक्ट दो पार्ट के अंदर डिवाइड होता है, एक तो अर्ली वैदिक ट्रेडिशंस डेवलप हुए और उसके बाद लेटर वैदिक ट्रेडिशंस डेवलप हुए। इसी के अंतर्गत हमको पता चला कि उपनिषद का निर्माण हुआ और उपनिषद से हम लोग सब समझने की कोशिश करते हैं तो बहुत सारे अलग अलग प्रकार के प्रश्न पूछने शुरू किए, गुरु शिष्य की परंपरा शुरू होती है और वहाँ से ही हमको पता चला कि चौंसठ के आसपास अलग अलग संप्रदाय बनते आते हैं। ये चौंसठ के आसपास संप्रदाय बने, उसी के अंतर्गत buddhism और जैनिज्म भी एक ट्रेडिशन के रूप में था, राइट सर, ठीक है। तो हमने आपको buddhism और जैनिज्म पिछले क्लास के अंदर पढ़ाया। उसके बाद मैंने आपको buddhism की जर्नी बताई थी। I had actually explain you the journey of Buddhism and Jainism, जहां पे मैं आपको बता रहा था कि किस तरह से स्तूप ट्रेडिशंस बनने की शुरुआत हुई और स्तूप आर्किटेक्चर के अंतर्गत किस तरह से डिजाइन्स बनने की शुरुआत होती है। And over period of time Mahayana traditions की शुरुआत होती है, हीनयान ट्रेडिशंस की शुरुआत होती है, वज्रयान ट्रेडिशंस की शुरुआत होती है सर, है ना। अब कहानी क्या चलती है आप समझने की कोशिश करिए सर, ठीक है।
We see that till the first century, हम लोग जब इसको इतिहास के रूप से अब देखने की कोशिश करें कि वैदिक एज जो था वो 1500 से लेके 600 बीसी तक हम लोग कंसीडर कर सकते हैं। उपनिषद का जो पीरियड है वो 600 बीसी के ऑनवर्ड्स का पीरियड है। ये जो चौंसठ के आसपास संप्रदाय है वो भी 600 बीसी के आसपास ही डेवलप होने शुरू हुए सर, ठीक है। स्तूप आर्किटेक्चर 300 बीसी के आसपास डेवलपमेंट हुआ and over period of time जब महायान हीनयान आया वो 100 बीसी तक आते आते या 100 सीई तक आते आते उनका भी ग्रोथ होना शुरू हो गया। अब सवाल ये था कि इन सब पीरियड के समय पे ये जितने भी कल्चरल ट्रेडिशन चल रहे हैं, all this cultural tradition that are actually going on, इसमें हिंदुइज्म क्या कर रहा था? What was the Vedic religion talking about? क्या वैदिक रिलीजन खत्म हो गया था? क्या वैदिक रिलीजन की हम लोग बात करेंगे तो उसका अस्तित्व खत्म हो गया था? क्या इसके कोई फॉलोअर्स नहीं बचे थे, है ना? तो मूलतः से हमको क्या पता चल रहा है कि जो वैदिक रिलीजन यहाँ पे अर्ली और लेटर वैदिक पीरियड के अंदर डेवलप हुआ, जहाँ से उपनिषद निकल के आए, वो पीछे बैकग्राउंड के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है। It is existing in the background and over a period of time जब यहाँ पे स्तूप आर्किटेक्चर बन रहे थे, महायान और हीनयान बन रहे थे, इसी समय के दौरान आपके यहाँ पे जो हिंदू ट्रेडिशन है इसकी भी शुरुआत होती है। अब ये चीज़ याद रखेगा कि ये जो हिंदू ट्रेडिशन है, वर्ड हिंदू जो है वो एंशिएंट इंडिया के अंदर नहीं मेंशन किया जा रहा है सर, है ना। So the word Hindu is actually mention in the later period, उसके थोड़े टाइम के बाद आपको दिखेगा। पर ट्रेडिशंस जो आज की तारीख में हम लोग फॉलो कर रहे हैं वो हमको मिलेंगे सर, है ना। ये ट्रेडिशंस के अंतर्गत हमको पता चलता है कि Shaivism का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। यही ट्रेडिशंस के अंतर्गत आप देखोगे तो Vaishnavism का डेवलपमेंट होना शुरू होता है, और यही ट्रेडिशंस के अंतर्गत आप देखोगे तो शक्तिज्म का डेवलपमेंट होने की शुरुआत हुई सर, है ना। शक्तिज्म का मतलब क्या है कि शक्ति की परंपरा, शक्ति की आराधना करना सर, है ना। जैसे अभी श्रावण का महीना चल रहा है तो हम कहते हैं कि भाई शिव जी का महीना है सर, राइट सर, ठीक है। अभी कल जन्माष्टमी था सर, है ना, बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं आपको जन्माष्टमी की बाय the way, है ना। तो वी सी that कल जन्माष्टमी था, येस्टरडे वाज अ जन्माष्टमी, तो उसमें Vaishnavism की ट्रेडिशंस वहाँ से डेवलप हुई, राइट, है ना। उसके बाद हम लोग शक्तिज्म की देखेंगे तो बेसिकली शक्ति की आराधना होती है, गॉडेसेस की पूजा होती है, तो उसकी ट्रेडिशंस देखेंगे। तो आज का हमारा जो क्लास होगा will be discussing about the Hindu traditions, और हम लोग देखेंगे कि कैसे Puranic Hinduism का ग्रोथ हो रहा है सर, ठीक है। Puranic Hinduism का मतलब क्या है कि जो पुराण के अंतर्गत जो हिंदू की पूरी की पूरी जो नई डेवलपमेंट है उसके ऊपर हम लोग आज चर्चा करेंगे सर, है ना। तो let's start the session today. NCERT के अंदर ही ये टॉपिक दिया हुआ है, बट बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर मैं आपको इन्वाइट करना चाहूँगा कि आप हमारे प्लस कोर्सेज के ऊपर आइए। Plus courses actually paid courses है, अनअकैडमी के पेड प्लेटफॉर्म के ऊपर चलते हैं, एप्लीकेशन के ऊपर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, उसको फॉलो करिएगा। मेरे बहुत सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल मिलेंगे। जैसे अभी ये कोर्स चल रहा है ऑप्शनल को लेके, जीएस को मैंने मॉडर्न इंडिया का एक कोर्स इनफैक्ट अभी लॉन्च किया हुआ है, अभी पंद्रह बीस दिन हुए उसको लेके, है ना, तो आप उसको अटेंड कर सकते हो। बाकी इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स के द्वारा आप पढ़ा सकते हो सर, ठीक है। आप सब्सक्रिप्शन के लिए कॉम्बैट को अपीयर करिए, हमारे वीकली टेस्ट होता है, इसको आप एवरी संडे अपीयर करिए। यहाँ पे आप अच्छा रैंक लेके आएंगे तो आपको अनअकैडमी की तरफ से स्कॉलरशिप मिल जाएगी सर, है ना। हम लोग अभी थ्री इन वन ऑफर चला रहा है, आपको नोट्स, लोन की फैसिलिटी और साथों साथ आपको दो महीने का सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल करवा रहे हैं, तो आप अभी इसके साथ ज्वाइन कर सकते हो सर, है ना। बाकी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन और प्लस सब्सक्रिप्शन दोनों अवेलेबल है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में फ़ायदा ये है कि आपको यहाँ पे बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली पर्सनली पर्सनल मेंटरशिप मिलती है सर, है ना। तो ये पर्सनल मेंटरशिप के थ्रू आप तैयारी कर सकते हो। प्लस मैं एक टीचर के रूप में तो मैं कनेक्टेड रहूँगा ही सर, है ना। Everywhere I will be there with you. आप आइकॉनिक लीजिए, प्लस लीजिए, क्योंकि क्लासेस तो मैं ही लेने वाला हूँ, history आर्ट एंड कल्चर के हो गए या बाकी सारे सब्जेक्ट्स के और भी टीचर्स हो गए सर, है ना। तो you can use this code while taking the subscription. एक साल, दो साल, तीन साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो जीएस को लेके। वही चीज़ आपकी ऑप्शनल में भी अवेलेबल है। ऑप्शनल की जो फीस है वो twenty seven thousand five hundred है and you can use the code PNLIVE और इसको यूज़ करने से आपको टेन परसेंट ऑफ भी मिल जाएगा। खैर, तो ये काफ़ी एडवांटेजेस आपके लिए रहेगा। बाकी हमारे जो प्लस कोर्सेज होते हैं उसका फ़ायदा ये होता है कि उसमें रेज your hand का फीचर आता है, जहां आप हमारे साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट कर पाते हैं, है ना। We have got some fantastic batches. दो हज़ार बाईस के लिए हमारी बैच आ रही है सर, है ना, बाईस और तेईस के लिए खास करके, है ना। तो you can join this batches. हम लोग बहुत सारी बैचेस करवा रहे हैं और इसमें आपकी बहुत सारी टू ईयर्स की सब्सक्रिप्शन की पूरी जर्नी कवर कर दी जाएगी, है ना। तो आप प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, ऑप्शनल हर एक सब्जेक्ट के साथ आप ज्वाइन कर सकते हो। दो साल का सब्सक्रिप्शन लोगे और ऑप्शनल का अलग से ले लीजिएगा तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, खैर, है ना। तो we have got finest batches, इनको आप अटेंड कर सकते हो, काफ़ी अच्छी तरह से आपका एडवांटेजियस रहेगा। एंड uh, बाकी कुछ नहीं तो आप एटलीस्ट हमारी फ्री की टेस्ट सीरीज़ को पार्टिसिपेट करिए। आपको कुछ नहीं करना है, खाली ये कोड को यूज़ करना है PNLIVE, और फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, आप देख सकते हो। आखिर में अगर आपको हमारे पेड कोर्सेज भी देखने हैं तो आप खाली है ना मेरी प्रोफाइल को फॉलो करिएगा। प्रोफाइल फॉलो करोगे तो दो फायदा होगा सर, ठीक है। एक तो मेरे फ्री क्लासेस जो अनअकैडमी के एप्लीकेशन पे चलते हैं उसको आप देख पाओगे। जनरली उसको हम लोग स्पेशल क्लास कहते हैं। The special classes are available on the profile, description box में लिंक अवेलेबल है मेरी प्रोफाइल की सर, है ना। तो उसमें मैंने काफ़ी सारी modern history, ancient history, medieval history को लेके क्लासेस करवाए हुए हैं, तो उसको भी आप देखिए, please try to attend them, काफ़ी फ़ायदा रहेगा आपको, क्योंकि उसमें मैंने कॉम्प्रिहेंसिवली बहुत सारे टॉपिक्स को एक्सप्लेन किया हुआ है सर, है ना। फॉरेन ट्रैवलर्स की सीरीज़ है, कॉन्स्टिट्यूशनल history की सीरीज़ है, multiple topics have been highlighted. खैर, चलते हैं हम लोग आज के क्लास के अंदर, और आज हमारा मोस्ट प्रॉब्ली इनफैक्ट ये टॉपिक का सबसे आखिर का पोर्शन होगा, जहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि अब Shaivism का डेवलपमेंट कैसे होगा सर, है ना। अब बताएंगे कि हम लोग Vaishnavism का डेवलपमेंट कैसे हो रहा है सर, गेटिंग my point, है ना। सो होता क्या है कि हमने प्राचीन भारत के अंदर वैदिक ट्रेडिशंस को देखा, फिर उपनिषद को देखा, उपनिषद से डिफाइन होते हुए जैनिज्म, buddhism को समझने की कोशिश की, फिर स्तूप आर्किटेक्चर को समझा हमने ना, स्तूप के ट्रेडिशंस क्या थे। आज हम लोग देखेंगे कि Vaishnavism और Shaivism का ग्रोथ कैसे हुआ प्राचीन भारत के अंदर सर, है ना। How the Hindu tradition started, है ना। और हिंदू ट्रेडिशंस के अंतर्गत जो अलग अलग प्रकार के भगवान हैं, अलग अलग संप्रदाय है, उन सब का निर्माण कैसे हुआ, how this different different sect emerged in the ancient India and how they were basically uh, developing over a period of time, उन सब के ऊपर आज के क्लास के अंदर हम लोग चर्चा करेंगे सर, ठीक है। तो let us start that topic, सीधे वही टॉपिक के ऊपर चले जाते हैं before wasting the time and फिर मोस्ट प्रॉब्ली ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर को भी फिर हम लोग यहाँ से ही कंक्लूड कर पाएंगे सर, ठीक है ना। क्योंकि इसमें जो आखिर वाला पोर्शन है हिंदुइज्म का है वो थोड़ा कम दिया हुआ है NCERT में, और फिर वहाँ से क्वेश्चंस तो आपके बनते रहते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं बनता है। So I try to bring out the questions that can be asked from that topic. वो टॉपिक के ऊपर से जो भी क्वेश्चंस बन पाते होंगे सर, है ना, वो भी मैं इंक्लूड करवाने की कोशिश करूँगा सर, है ना। तो उसकी चिंता मत करिएगा, you don't worry about that point कि uh, वहाँ से क्वेश्चंस कैसे बनेंगे, किस तरह से बनेगा। चलिए सर, ठीक है, तो let us start the religious traditions and let us see this topic called as the growth of Puranic Hinduism. अब देखिए पुराणिक हिंदुइज्म की कहानी क्या है सर, है ना, और पुराणिक हिंदुइज्म का डेवलपमेंट आज के रिलीजन के साथ या आज का जो हिंदू ट्रेडिशन है उसके साथ क्या जुड़ा हुआ है सर, ठीक है। तो इसकी शुरुआत ये एक इमेज से होती है। Can you see over here sir, है ना, यहाँ पे विष्णु की एक मूर्ति है सर, और विष्णु अगर आप देखोगे तो भूदेवी को हाथ में लेके हुए खड़े हैं। भूदेवी का मतलब है मदर गॉडेस या मदर अर्थ, समझे समझे कि नहीं समझे, है ना। So what do we see over here, we find the traditions of Vishnu over here. हमको यहाँ पे विष्णु जी की एक मूर्ति दिखती है। ये विष्णु मूलतः से आप देखोगे तो भूदेवी को हाथ में लेके है सर, है ना, ये वराह अवतार के अंदर है। You might be aware about the Varaha avatar sir, Varaha incarnation of Vishnu sir, ठीक है। तो वराह इंकारनेशन के साथ जुड़े हुए विष्णु जी के जो अलग अलग अवतार है वो कहाँ से निकल के आए सर, ठीक है। तो कहानी ये है कि आप समझने की कोशिश करिए कि जो वैदिक पीरियड है, वैदिक पीरियड के अंतर्गत अगर आपको जानकारी होगी तो अर्ली वैदिक पीरियड में ऋग्वेद का निर्माण किया गया था, राइट सर, ठीक है। और लेटर वैदिक पीरियड के अंतर्गत अदर ट्रेडिशंस डेवलप हुए, अदर लिटरेचर्स का डेवलपमेंट हुआ। ये अदर लिटरेचर्स के अंदर क्या क्या चीज़ें बन के आई थी, याद करिए अगर आप पिछले क्लासेस के अंदर आप जुड़े हो, मतलब करीबन पंद्रह बीस दिन पहले के क्लास के अंदर, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि in the later Vedic traditions the multiple Vedic literature develop sir, है ना। अब होता क्या है कि इसी में से पुराण का निर्माण किया गया था सर, ठीक है। अब आप याद करिए वैदिक लिटरेचर को, you remember the Vedic literature, है ना। वैदिक लिटरेचर की हायरार्की को अगर आपको थोड़ा बहुत जानकारी होगा तो उसमें दो प्रकार के आपकी वैदिक ट्रेडिशंस आएंगे। एक आएंगे श्रुति ट्रेडिशंस, कौन से आएंगे? श्रुति ट्रेडिशन। श्रुति ट्रेडिशंस का मतलब बेसिकली जो श्रुत के रूप में, श्लोक के रूप में, ऋग्वेद जैसे वेद आपको मिल जाएंगे सर, है ना। तो आपको वेद मिलते हैं, वेद के चार अलग अलग प्रकार दिखेंगे आपको सर, है ना। ऋग्वेद है, सामवेद है, यजुर्वेद है, अथर्ववेद है, राइट सर, ठीक है। उसके बाद आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको इसी के ही एक्सप्लेनेशन दिखेंगे ब्राह्मणीय सर, है ना, आपको दिखेंगे इसी के अंदर से ब्राह्मणीय सर, ठीक है। उसके बाद इसी का ही कंटिन्यूएशन दिखेगा फॉरेस्ट लाइफ के अंतर्गत, जिसे हम लोग अरण्यक के रूप में पहचानते हैं सर, है ना। So we call it in the form of Aranyak sir, ठीक है। और उसके बाद आए उपनिषद सर, है ना, जो वेदों की फिलोसफी है। अब प्रॉब्लम ये हो रहा था कि इनिशियली जो श्रुति ट्रेडिशंस कंपाइल हुआ वैदिक लिटरेचर के रूप में सर, है ना, इसमें से कुछ कुछ चीज़ें डिराइव्ड होती है सर, है ना, उसमें से कुछ कुछ चीज़ें डिराइव्ड होती है। डिराइव्ड होने का मतलब है कि और आगे एक्सप्लेन की जाती है over a period of time sir, है ना। तो उसमें से जो डिराइव्ड लिटरेचर डेवलप हुआ उसे हम लोग कहते हैं स्मृति लिटरेचर, है ना। स्मृति का मतलब है मेमोराइज करके बेसिकली कंपाइल किया गया था एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन। ये स्मृति ट्रेडिशंस के अंतर्गत आपको एक तो दिखेंगे वेदांग, वेदों के अंग सर, है ना।
वेदांग सर, है ना, वेदों के अंग। तो कल्प, निरुक्त, ज्योतिष, छंद, व्याकरण सर, है ना, तो ये सब के सब आप देखोगे तो वेदांग के प्रकार है। This are six schools या six arms of the Vedas, है ना, समझे कि नहीं समझे। उसके बाद आप समझने की कोशिश करोगे तो वेदांग के साथ साथ आपको मिलेगा the traditions that developed as a part of the Smriti literature, वो आपको मिलता है उपवेद सर, है ना, जो वेदों के ऊपर से डिराइव्ड हुआ है सर, उपवेद। उपवेद का मतलब है जैसे हम लोग कहते हैं ना कि प्राइम मिनिस्टर एंड उप प्रधानमंत्री, उप मुख्यमंत्री सर, है ना, तो deputy prime minister, deputy chief minister, वैसे वेद है, वेद का छोटा पार्ट है उपवेद सर, ठीक है। तो we find उपवेद का डेवलपमेंट हुआ। उपवेद के साथ साथ आपको मिलेंगे षद दर्शन, six schools of Indian philosophies, है ना। तो भारत की दर्शन शास्त्र के अंतर्गत अलग अलग शाखाओं का निर्माण किया गया, छह अलग अलग शाखाएं बनती हैं। तो सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा, वेदांत, आप देखोगे तो ये अलग अलग प्रकार की इनफैक्ट दर्शन बन के आई सर, ठीक है। इसी के अंदर स्मृति ट्रेडिशंस में आपकी आती है इतिहास सर, है ना, एपिक्स, है ना। एपिक्स के अंदर आता है इतिहास सर। इतिहास के अंतर्गत आप देखने की कोशिश करोगे तो रामायण है, महाभारत है और पुराण इसी का ही पार्ट है सर, ठीक है। अब होता क्या है कि पुराण जो है ना, पुराण ये विष्णु के अवतार, विष्णु जी के अलग अलग प्रकार के इनकारनेशंस, ये कहाँ से आए सर, है ना। तो Vishnu actually was part of the Rigvedic traditions. Vishnu ji की जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बात करता हूँ गॉड के रूप में सर, है ना, तो विष्णु जी जो है वो मूलतः से ऋग्वेद के अंदर ही मेंशन किए गए हैं सर, ठीक है। Vishnu is actually mention in the Rigveda and the later Vedic literature as well sir, है ना। तो विष्णु को बेसिकली भगवान के रूप में आप देखोगे तो आर्यंस भी पूजा करते थे। The Aryans were also worshipping Vishnu in the later Vedic traditions as well sir, ठीक है। पर विष्णु जी की जो पूजा अर्चना है, विष्णु जी की जो पूरी की पूरी विचारधारा है, वो पॉपुलर होती है over a period of time, जब यहाँ पे इतिहास लिखेगा और पुराण लिखने की शुरुआत होती है। अब पुराण का मतलब ये होता है पुराना, old, anything that is old उसे हम लोग कहते हैं पुराण सर, है ना। सो बेसिकली ये पुराना है, ये बहुत ही ओल्ड ट्रेडिशंस का पार्ट है। और विष्णु के अलग अलग इनकारनेशंस को, विष्णु के जितनी भी लाइफ स्टोरी थी सर, है ना, उन सबको यहाँ पे हाईलाइट करने की कोशिश की गई है। उनकी गॉड की जो पूरी की पूरी जर्नी है सर, है ना, उसको हाईलाइट किया गया है। और वहाँ से ही हमको पता चलेगा कि यूनिवर्स का क्रिएशन हो गया, टाइम का फैक्टर हो गया सर, है ना, संसार की सर्जन कब हुई थी, किसने किया था सर, है ना, everything will be highlighted into the Purana. और ये पुराणी थे जो विष्णु जी को अलग अलग इनकारनेशंस के साथ जोड़ते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो तो विष्णु जी का एक अवतार है सर, है ना। तो टोटल दस अवतार है विष्णु जी के, पता होगा सर। अभी एक दसवां अवतार बाकी है सर, है ना। तो कल्कि अवतार के रूप में हम लोग पहचानते हैं सर, है ना, गेटिंग my point, है ना। सो आपको भी पता होगा कि विष्णु जी है अभी भविष्य के अंदर कल्कि अवतार में आएंगे सर, क्योंकि जीवन के अंदर जब कलयुग बढ़ जाएगा सर, है ना, तो this will lead to I I I would say a condition where eventually the Vishnu will come and Vishnu ji eventually हमको यहाँ पे आके लिबरेट करवाएंगे सर, ठीक है। तो पुराण के अंदर आपका टाइम फैक्टर दिया गया है। ये टाइम फैक्टर के अंदर ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स और ये सब की बात की गई है। इसी के अंतर्गत बोला गया है कि जो संसार है, दुनिया है, वो चार स्टेजेस से गुजरती है सर, है ना। तो आपको आपने देखा होगा सर, है ना, कि एक ऐसा युग होता है जिसे हम लोग सतयुग कहते हैं या कृत युग कहते हैं सर, है ना। तो कृत युग आपको मिलेगा, फिर आपको दिखेगा सर, है ना, त्रेत युग दिखेगा सर, है ना, फिर द्वापर युग दिखता है सर, है ना, फिर उसके बाद हमको मिलता है कलयुग सर, है ना। तो ये कलयुग का जो टाइम है सर, है ना, उसके अंदर जब यहाँ पे क्राइम्स बढ़ जाएंगे, सोसाइटी के अंदर प्रॉब्लम्स बहुत हो जाएगी, सोसाइटी के अंदर इश्यूज क्रिएट होंगे, तो Vishnu ji eventually will come और शिव जी will come sir, है ना। जनरली अलग अलग प्रकार की मान्यता है, अलग अलग प्रकार की बेसिस है, पर ऐसा मानते हैं कि भाई विष्णु जी आएंगे सर, कल्कि अवतार के रूप में आएंगे और बेसिकली हमको लिबरेट कराएंगे सर, है ना। तो ये आज का मॉडर्न डे हिंदुइज्म जो है, आज का मॉडर्न डे हिंदुइज्म है, शिव जी का मानना होगा, विष्णु जी का मानना हुआ, आप देखोगे तो अलग अलग देवियों को माना जा रहा है सर, है ना, गॉडेसेस को माना जा रहा है, ये सब पुराण की परंपरा से आया है। तो आज जो पुराण की परंपरा है ये कब हुई सर, है ना, इसका कंपाइलेशन कब हुआ? तो इसका कंपाइलेशन होता है अराउंड थर्ड सेंचुरी सीई के आसपास सर, है ना। तो टोटल 18 पुराण लिखी गई है जिसे हम लोग कहते हैं महापुराण सर, है ना। So there are total 18 Purana sir, है ना। महा, ऐसे तो बहुत सारी पुराण है पर 18 बड़ी वाली पुराण है, this are big big Purana. Okay, third century C के आसपास इसका कंपाइलेशन हुआ और थर्ड सेंचुरी सी में जब इसका कंपाइलेशन हुआ तो उसके बाद विष्णु, शिव, शक्ति, अलग अलग प्रकार की देवियां है, माताजी है सर, उनकी पूजा अर्चना होनी शुरुआत होगी और वहां से एक नए ट्रेडिशंस बने सर, है ना। सो when Hinduism के अंदर जब हम लोग बात करेंगे, when in the ancient India when Buddhism, Jainism was getting develop, Mahayana traditions were getting develop sir, है ना, we find the Puranic traditions were also getting develop, है ना। तो ये पुराणिक ट्रेडिशंस जो है, जो आज का मॉडर्न डे हिंदुइज्म के साथ हम लोग जोड़ते हैं, क्योंकि विष्णु के इतने सारे अवतार है, शिव जी के इतने सारे अवतार है सर, है ना, ब्रह्मा को अल्टीमेट गॉड के रूप में मानते हैं हम लोग सर, ठीक है। तो इन सब का बेसिस आपको ये पुराण के अंदर दिखेगा, याद रखेगा। और ये पुराण का कंपाइलेशन हुआ है। कंपाइलेशन का मतलब है कि कोई एक ऑथर ने इसको नहीं लिखा है, this is not been compiled by single author sir, है ना, this is compiled by multiple authors, multiple scholars, multiple experts as well sir, getting my point, है ना। तो हमको क्या देखने को मिल रहा है, we find कि यहाँ पे एक एक चीज़ देखने को मिली कि the the whole Puranic traditions जो डेवलप हो रहे हैं सर, ये पुराणिक ट्रेडिशंस के अंतर्गत we find कि अलग अलग प्रकार के विष्णु जी के अवतार और अलग अलग परंपराओं की शुरुआत हुई सर, ठीक है। तो आपका टॉपिक में ही डाला गया है ना सर, कल्च-, कल्चरल डेवलपमेंट्स, ये चीज़ डाली है ना सर, ये तो ये कल्चरल डेवलपमेंट्स इसी के साथ जोड़ा गया है सर, गेटिंग my point, है ना। तो क्या बोला गया है, ncert क्या कहता है, the growth of Puranic Hinduism, क्या कहता है, the growth of Puranic Hinduism sir, है ना। आपको सीधा सीधा इसके अंदर से बोला गया है कि भाई पुराण के अंदर जो हिंदुइज्म है उसका ग्रोथ कैसे हुआ, उसको ये हाईलाइट करवा रहा है सर, ठीक है। अब देखिए क्या क्या चीज़ें इसने यहाँ से हाईलाइट की है सर, है ना। You try to understand what things actually they have highlighted, okay.
So as a part of the Puranic traditions ये कह रहा है कि the notion of saviour was not new to Hinduism sir, है ना, buddhism कि बेसिकली uh, जो सेवियर की टेक्निक है, सेवियर का मतलब क्या है सर, है ना, एक ऐसा भगवान, एक ऐसी शक्ति आएगी जो समाज के अंदर से दुख दर्द को लेके चली जाएगी सर, गेटिंग my point, है ना, और समाज के अंदर जितने भी वाइसिस है, नेगेटिविटी है, उन सब के अंदर से आपको मुक्ति दे देगी सर, गेटिंग my point, है ना। तो वो हिंदुइज्म buddhism का अकेला पार्ट नहीं है, क्योंकि buddhism के अंदर ये चीज़ थी कि भाई बुद्ध बोधिसत्व के रूप में उभर के आ गए सर, है ना, और फिर वो आके सोसाइटी के अंदर जो प्रॉब्लम्स थे, दुख थे, उन सबको दूर चले गए सर, है ना। यही चीज़ आपको हिंदुइज्म के अंदर भी मिलती है, और हिंदुइज्म में पहले सीधी तौर के ऊपर नहीं थी, जब वैदिक ट्रेडिशंस डेवलप हो रहे थे तब नहीं हुआ करती थी, पर जब पुराण का कंपाइलेशन हुआ, when Purana was actually compiled ना, by that time we come to know that the tradition had evolved. और यही ट्रेडिशंस के अंतर्गत जब हम लोग समझने की कोशिश करते हैं the traditions of the Purana, Purana के अंदर ये सब बातों को ज़्यादा हाईलाइट किया गया, राइट सर, ठीक है ना। सो, आपको पहले तो ये चीज़ पता होनी चाहिए कि भाई पुराण की परंपराओं के तहत किस किस प्रकार की डेवलपमेंट होती है, किन किन प्रकार की इनफैक्ट बातें होती है। And as a part of the Puranic traditions what do we see over here, we come to know that different different kind of traditions emerge. इसी के अंदर से बेसिकली हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे अलग अलग गॉड्स एंड गॉडेसेस को भी हाईलाइट किया गया है, राइट सर, ठीक है। अब आप देखने की कोशिश करिए यहाँ क्या बोला गया है सर, ठीक है। We find the similar ideas being developed in different ways within the tradition that we know now consider part of Hinduism sir, ठीक है। अब this included Vaishnavism, जो विष्णु को मानते हैं उसे Vaishnavism के रूप में पहचानते हैं, और विष्णु जी को इनफैक्ट माना जाता था right from the early period. Early period का मतलब क्या है सर, ठीक है, he was worshipped right from the Vedic literature only. Later Vedic period में विष्णु जी के ऊपर कुछ कुछ श्लोक भी आपको मिल जाएंगे, अर्ली वैदिक पीरियड में नहीं थे, पर लेटर वैदिक पीरियड में तो मैं ज़रूर से कह सकता हूँ कि he was actually worshipped and he was actually part of the traditions as well. खैर चलिए, ठीक है ना। So what do we see over here as a part of Vishnu, Vishnu ji को अलग अलग प्रकार से पूजा गया सर, है ना। So form of Hinduism within which the Vishnu is considered, this included the Shaivism as well. Shaivism का मतलब क्या है, जो शिव जी को बेसिकली चीफ गॉड के रूप में मानते हैं। In which there was given emphasis, growing emphasis on the worship of a chosen deity sir, है ना। अब कहानी क्या चलती है सर, है ना, भारत के अंदर ये जो पुराण की परंपरा बनती है इसमें अलग अलग प्रकार के पुराणों को लिखा गया सर, है ना। So there were multiple Purana that were compiled. ये जितने भी मल्टीपल पुराण आपके यहाँ पे कंपाइल हो रहे थे, ये पुराण की ट्रेडिशन से इनफैक्ट एक चीज़ हमको देखने को मिल रही है कि काफ़ी सारी परंपराओं का निर्माण हुआ, काफ़ी सारे बेसिकली आप समझने की कोशिश करोगे तो गॉड्स एंड गॉडेसेस को पर्सनल गॉड के रूप में मानने की शुरुआत होती है सर, गेटिंग my point, है ना। तो what do we see over here, we find different different Purana, जैसे विष्णु पुराण है, जैसे आप देखोगे नारद पुराण है, भागवत पुराण दिखेगा, गरुड़ पुराण दिखेगा, पद्म पुराण दिखेगा, मत्स्य पुराण दिखेगा, वराह पुराण दिखेगा सर, है ना। आपको कूर्म पुराण दिखेगा, लिंग पुराण दिखेगा, शिव पुराण दिखेगा, स्कंद पुराण दिखेगा, अग्नि पुराण दिखेगा सर, ठीक है।
Then you will find Brahmand Purana sir, ठीक है। फिर आप देखने की कोशिश करोगे आपको भविष्य पुराण देखेगा, ब्रह्म देखेगा, वामन पुराण देखेंगे। तो पुराण की बहुत सारी परंपरा है। ये पुराण की परंपराओं के कारण क्या हुआ कि गॉड के अलग अलग अवतार क्रिएट हुए। ये अवतार क्रिएट होने के कारण जो लोग थे, कॉमन मैन था, वो कॉमन मैन बेसिकली भगवान को ज्यादा अपने साथ लिंकअप कर पाता है सर। गेटिंग my point, है ना। तो होता क्या है सर, है ना, विष्णु की एक पूरी की पूरी भक्ति की शुरुआत हो जाएगी सर, है ना। विष्णु जी को सुप्रीम गॉड के रूप में लोग मानने की शुरुआत करते हैं सर, जहां से ही इनफैक्ट एक पूरा का पूरा संप्रदाय बन के आया जिसे हम लोग कहते हैं Vaishnavism. ये Vaishnavism को प्रमोट करने के लिए we find कि विष्णु को ही डेडिकेट किए हुए बहुत सारे पुराण का लिटरेचर बनता है। ये पुराण के लिटरेचर के अंतर्गत मैंने अभी आपको नाम बताया, गरुड़ पुराण है, मत्स्य पुराण है, वराह पुराण है सर, विष्णु पुराण है सर, भागवत पुराण है। ये सब विष्णु जी को ही डेडिकेटेड पुराण के ट्रेडिशन है। इनके अंदर विष्णु की अलग अलग कहानियां लिखी गई है, इसमें विष्णु के लाइफ साइकिल को हाईलाइट किया गया है। और मूलतः से आप देखने की कोशिश करोगे तो कॉमन मैन जो है वो कॉमन मैन को गॉड के साथ नजदीक लाने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि वेदों के अंदर क्या हो रहा था सर, वेदों के अंदर जब हम लोग लिटरेचर को देखेंगे, ये जो वैदिक लिटरेचर जो इनिशियली बन रहा था, इसके अंदर बहुत ही श्लोक की कहानी है। वैदिक लिटरेचर के अंतर्गत क्या था sir, you will find the story of the shloka, क्योंकि ये श्रुति के रूप में है, ये हाइम्स के रूप में है। तो होता क्या है कि because they were compiled in the form of the shloka, they were compiled in the form of the hymns, we see कि इसमें से डायरेक्टली कॉमन मैन को रिलेट नहीं हो पा रहा था सर, है ना। So the common man was not able to relate it out, the common man was not able to understand it out कि यार ये श्लोक क्या कहना चाहता है सर, ठीक है। बट होता क्या है कि जैसे ये पुराण का निर्माण किया गया ना, over a period of time the Purana were compiled, Purana के कंपाइलेशन से तीन चार प्रकार के बड़े फायदे हो गए। पहला फायदा ये होता है कि इसको बेसिकली स्टोरी के फॉर्मेट में लिखा गया है सर, है ना। तो ये जितने भी पुराण है उसमें स्टोरी है, कॉमन मैन ज़्यादा समझ में आता है, तो गॉड नज़दीक आने लग गया ह्यूमंस के साथ सर, ठीक है। तो होता यह है कि इसी के कारण we find कि लोग विष्णु जी को और शिव जी को बहुत ही बड़ी मात्रा में पूजने की शुरुआत करेंगे सर, ठीक है। इसी के कारण क्या होता है कि एक वर्शिप सिस्टम शुरू हुई जहां पे बॉन्ड बनने की शुरुआत होती है between the devotee and the god, मतलब भक्त और भगवान के बीच में सर, है ना। तो भक्त और भगवान के बीच में इनफैक्ट जिस प्रकार के बॉन्डिंग बनने की शुरुआत हुई, जिस प्रकार से बहुत सारी डिवोशन शुरू होता है, kind of love and worship शुरू होता है, उसी को ही हम लोग भक्ति ट्रेडिशंस के रूप में पहचानते हैं सर। गेटिंग my point, है ना। तो होता क्या है, what is happening sir, है ना। We find the bhakti traditions developed as a part of the Puranic tradition, and this is one of the reasons we find कि यहाँ पे विष्णु जी को अलग अलग इनकारनेशंस के साथ जोड़ा गया। इनकारनेशंस का मतलब क्या है, हमको पता चलता है अलग अलग अवतार के बारे में।
तो आप देखोगे तो विष्णु जी के ऊपर फिर दश अवतार की कहानी आई सर, है ना। तो विष्णु जी के कितने अवतार है भाई साहब कि वो दश अवतार के रूप में जोड़े गए सर, है ना। तो right from the early period to later period ये पुराण का साहित्य था जो विष्णु जी को अलग अलग अवतारों के साथ लिंकअप करता रहता है। और इन्हीं बेसिस के ऊपर से वी सी कि ह्यूमंस का ओरिजिन और ह्यूमंस का भगवान के साथ क्या रिलेशन है उसको डेवलप कराया गया सर। गेटिंग my point, है ना। तो इससे फ़ायदा क्या हुआ सर? इससे फ़ायदा ये होता है कि Vaishnavism के अलग अलग पार्ट बनने शुरू हुए, वैष्णव भक्ति शुरुआत होती है, विष्णु की परंपरा शुरू होगी, उसके अलग अलग संप्रदाय बनेंगे। और इसी के कारण आप समझने की कोशिश करिए, विष्णु जी को मानने वाले अलग अलग संप्रदाय अलग अलग रीजन्स में डेवलप होते हैं। जैसे साउथ इंडिया के अंदर आप देखोगे आपको नैनार संप्रदाय दिखेगा सर, ठीक है। फिर उसी तौर के ऊपर आप बंगाल में जाओगे चैतन्य महाप्रभु दिखेंगे सर, है ना। फिर उसके बाद आप शंकर शंकर देव दिखेंगे आपको आसाम के अंदर सर, गेटिंग my point, है ना। फिर you see you come to the northern part of the country, आपको वृंदावन मथुरा के अंदर आपको विष्णु जी की वर्शिप दिखेगी अलग प्रकार से सर, है ना। गुजरात में आओगे यहाँ पे आपको नरसिंह मेहता दिखेंगे जो भक्ति ट्रेडिशंस डेवलप करते हैं, मतलब अर्ली मीडियम मॉडर्न पीरियड के अंदर सर, ठीक है। और महाराष्ट्र में जाओगे तो आपको वारकरी संप्रदाय दिखेंगे जो विठोबा के रूप में विष्णु जी को मानते हैं सर, है ना, विठल को मानते हैं सर। कृष्ण भी विष्णु के ही अवतार है सर, ठीक है। तो आज हम लोग जितने भी भगवान के अलग अलग अवतार देख रहे हैं ना सर, ठीक है, वो Vaishnavism के कारण ही डेवलप हो रहा है सर। क्योंकि initially Vishnu was a god in the Vedic traditions, पर जैसे जैसे समय आगे गया विष्णु जी को लोग अलग अलग अवतारों के साथ जोड़ते हैं। और ये अवतारों के साथ जोड़ा किसने सर, किसने जोड़ा? वो जोड़ा है पुराण के साहित्य ने सर, है ना। तो आपके साथ NCERT ने अंदर प्रॉब्लम क्या हुआ कि उसने यहाँ पे एक शब्द डाला है Puranic Hinduism, पर ये पुराणिक लिटरेचर कहाँ से आया है वो नहीं लिखा है सर, है ना। They have not written this word where the Puranic literature is coming from, but as a teacher it is my duty कि मैं आपको बताऊं कि भाई विष्णु जी के इतने अवतार है, ये आए कहाँ से, है ना। आज विष्णु जी को आप देखोगे वराह अवतार के साथ जोड़ा गया है सर, ठीक है। विष्णु जी आप देखोगे शेषनाग मुद्रा में कहीं पे बैठे हुए मिल जाएंगे सर, है ना। इनके रिलेटेड फिर संप्रदाय बनेंगे, संप्रदायों के अंदर फिर मंदिर बनेगा, इनका भी एक आर्किटेक्चर बनेगा सर, गेटिंग my point, है ना। तो मल्टीपल थिंग्स will emerge, है ना। फिर उसके बाद तो क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें हमको देखने को मिल जाएगी सर, गेटिंग my point, है ना। तो we see the Puranic traditions जो है इसके बाद बहुत बड़ी मात्रा के अंदर डेवलप होने की शुरुआत होगी सर, गेटिंग my point, है ना। तो यहाँ बोला गया है कि there were different incarnations of the deity. अब शिव जी के भी इनकारनेशन बने, विष्णु जी के भी इनकारनेशन बने सर, है ना। शिव जी के साथ अलग अलग अवतारों को जोड़ा गया और वो सब पुराण के अंदर ही लिखा गया था। अब लिंग पुराण है, शिव पुराण है, स्कंद पुराण आप देखोगे सर, ठीक है, वो कहीं ना कहीं आप देखोगे तो शिव जी के साथ ही डेडिकेटेड आपको मिल जाएगी सर, गेटिंग my point, है ना। तो होता क्या है कि अलग अलग प्रकार की चीज़ें बनती है, इसी के कारण दस अवतार का ट्रेडिशन आया। मैंने अभी आपको बताया टेन अवतार्स और दस इनकारनेशन सर, है ना। तो ये विष्णु जी को अलग अलग अवतार के रूप में ये किसने लिखा है? This is all mention in the Purana only sir, है ना। तो टोटल जो महापुराण है ना अठारह, उसी के अंदर इनका मेंशन किया गया। He has been mentioned कि भाई ये दश अवतार की कहानी है और उसमें कल्कि अवतार के रूप में भविष्य में भगवान आएंगे सर, ठीक है। तो क्या बोलता है NCERT? ये NCERT कहता है कि this were the forms that the deity was believed to have assumed in order to save the world whenever it was threatened by disorder, destruction because of the dominance of evil forces. तो घुमा फिरा के आपको दो चीज दिखेगी पुराण के लिटरेचर के अंतर्गत। We find कि in the Puranic literature there is a theme of good versus evil sir, है ना। आप देखिए पूरा का पूरा हिंदुइज्म जो है वो इसी के ऊपर बेस्ड है सर, है ना। अच्छाई की जीत होगी, बुराई की हार होगी। कोई भी धर्म होता है सर उसमें यही एग्जाम्पल कोट किए जाते हैं सर, ठीक है। तो कहानी यह है कि जब हम लोग संसार में जीते हैं, when we live in a world sir, है ना, हम संसारिक जीवन को अपना कंडक्ट कर रहे हैं सर, है ना। तो यूनिवर्स के अंदर जब हमारी लाइफ साइकिल चलती है तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, बहुत सारे इश्यूज क्रिएट होते हैं। तो ये जो लाइफ साइकिल के तहत प्रॉब्लम्स और इश्यूज जो चलते रहते हैं उसके अंदर एट टाइम्स बहुत सारी मिजरी आती है, क्राइसिस आ जाती है सर, है ना। और फिर बहुत सारी ईविल फोर्सेस हम लोग को टेक ओवर कर देते हैं सर, है ना। नेगेटिव एनर्जी हमको टेक ओवर करती है। तो जब जब ईविल फोर्सेस टेक ओवर करेंगे तब भगवान आएंगे सर, और भगवान अलग अलग अवतार के रूप में आएंगे। ये अवतार के रूप में कभी मत्स्य अवतार में दिखेंगे, कभी वराह अवतार में दिखेंगे, कभी वामन अवतार में दिखेंगे, कभी नरसिंह अवतार में दिखेंगे सर, है ना, कभी कृष्ण के रूप में दिखेंगे, कभी राम के रूप में दिखेंगे सर, है ना। तो यार कितनी बड़ी है, मतलब मैं I am very small personality who can teach you the idea of Hinduism, क्योंकि मैं टीचर ऑफ history का, ना कि अध्यात्म का। मन तो बहुत करता है कि अध्यात्म के ऊपर बोले, अध्यात्म, क्योंकि जितना पढ़ते हैं उतना कम लगता है सर, ठीक है। The more you study the more you feel कि यार ये तो बहुत ही मैंने बहुत ही मैं कहूँगा शैलो रीडिंग किया हुआ है सर, ठीक है। बट आप समझने की कोशिश करिए कि ये इनकारनेशन से क्या हुआ सर। ये इनकारनेशन से फायदा ये हुआ कि जब इविल फोर्सेस डिसऑर्डर क्रिएट कर रहे थे लाइफ के अंदर, कॉमन मैन को प्रॉब्लम क्रिएट करवा रहे थे सर, है ना, संसार के अंदर दिक्कतें आ रहे थे, तब अलग अलग अवतार लेके विष्णु जी आए सर, है ना। और इसके कारण उनके ऊपर फेथ, उनकी जो श्रद्धा है वो बहुत बढ़ जाती है सर, ठीक है। तो प्राचीन भारत में होता क्या है कि जब buddhism और जैनिज्म का डेवलपमेंट हो रहा था और जब महायान ट्रेडिशंस डेवलप हो रहे थे buddhism में, हमने पढ़े थे ना पिछले क्लास में महायानिक ट्रेडिशंस, तो in Buddhism and the Mahayanic traditions were getting developed during that period only. उसी समय के अंदर we come to know that the Puranic traditions are also developing as a part of Hinduism sir, है ना। तो आज हम लोग जिसे हिंदुइज्म पहचानते हैं उसके अंदर ये सब ट्रेडिशंस आपको यहाँ से दिखेंगे सर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है सर, ठीक है। These forms were deity that were believed to have assumed in order to save the world whenever the world was threatened by the disorders, sir, है ना। It is likely that the different avatars or the 10 incarnations were popular in different parts of the country. Exactly, sir, है ना।
आप कृष्ण को ही देख लीजिए, कृष्ण के कितने अवतार है सर। विष्णु के दस अवतार की बात करेंगे तो उनको भी अलग अलग ट्रेडिशंस के रूप में हाईलाइट किया गया है ना, कहीं पे अलग अलग रूप में अलग शेप के अंदर उनको हाईलाइट किया गया है सर। गेटिंग my point है ना। So this is one of the reasons we will find there will be local deities जिनको विष्णु के साथ जोड़ दिया जाएगा और वहां से ही बेसिकली आप देखोगे एक यूनिफाइड रिलीजियस ट्रेडिशंस बनाने की शुरुआत होती है। अब आप देखिए क्या होता है सर, है ना। आप पंढरपुर चले जाओ, you go to Pandharpur, है ना, तो पंढरपुर के अंदर विठोबा का मंदिर है महाराष्ट्र के अंदर, कह दिया कि ये विष्णु के अवतार है सर, ठीक है। उसी तौर के ऊपर आप जगन्नाथ चले जाओ, जगन्नाथ पुरी सर, है ना, उड़ीसा, ये भी विष्णु जी के अवतार है सर। गेटिंग my point. ये इसी को ही आप समझने की कोशिश करिए। तिरुपति चले जाओ, you go to Tirupati sir, है ना, तो तिरुपति के अंदर तिरुपति बालाजी का मंदिर है सर, है ना, तो वो भी विष्णु जी के ही अवतार बोले गए। या केरला के अंदर चले जाइए, आपको लॉर्ड अयप्पा दिखेंगे सर, है ना, अयप्पा जी का मंदिर है, वो भी विष्णु जी के ही अवतार के रूप में कंसिडर किए गए। वहां से ही आप थोड़े भारत की तरफ, नॉर्थ की तरफ आ जाओ या गुजरात की तरफ आ जाओ तो द्वारिका के अंदर है सर, है ना, यहाँ रणछोड़ राय का मंदिर है, कहा गया कि भाई मूल कृष्ण का अवतार है सर, है ना। राजस्थान में श्रीनाथ जी है सर, है ना, वो भी विष्णु जी के ही अवतार के रूप में, क्योंकि मूल तो क्या है कि लोकल डीटीज है, एक विशेष एरिया में वो डीटी को माना गया है, बहुत सारे लोग और समुदाय के अंदर लोग उनको पूजते हैं सर, पर वहां से उनको बेसिकली ट्रेडिशंस के साथ जोड़ दिया गया और कहा गया कि he is also an incarnation of Vishnu only sir. Getting my point, है ना। तो इससे होता क्या है सर, है ना, एक यूनिफाइड यूनिफॉर्म, मैं कहूंगा कि एक यूनिफाइड रिलीजन और एक यूनिफाइड थॉट का डेवलपमेंट हुआ। Getting my point. So what do we see over here? Over a period of time we see that multiple developments of this incarnation took place. बहुत सारे इनकारनेशंस का डेवलपमेंट हुआ, अलग अलग पुराणों का निर्माण किया गया, विष्णु जी के, शिव जी के, शक्ति के ऊपर से सर आराधना करते हुए सर, है ना, और वहां से बहुत सारी नई नई चीजें देखने को मिल जाती है। गेटिंग my point, है ना। तो वी सी that उनको अलग अलग ट्रेडिशंस में डेवलप किया गया। अब देखिए प्रॉब्लम ये है ये जितने भी लोकल डिटीज बन रहे थे, ये यहाँ के जितने भी स्थानिक भगवान है सर, है ना, उनकी मूर्तियां बनने की शुरुआत होती है सर। गेटिंग my point. जैसे buddhism के अंदर हुई थी, हमने आपको buddhism के अंदर बताया था कि भाई बुद्ध को अलग अलग रूप में, अलग अलग रंग में आइडेंटिफाई किया। जैसे गांधार आर्किटेक्चर में बुद्ध को अलग से आइडेंटिफाई किया, मथुरा के अंदर बुद्ध की अलग से मूर्ति बनती है, अमरावती के अंदर बुद्ध की अलग से मूर्ति बनी। वैसी ही कंडीशन आपको यहाँ दिखेगी, the same kind of conditions you will find over here sir, ठीक है। Here also we see that the Puranic Hinduism, जहां विष्णु को अलग अलग अवतार थे तो उनकी भी अलग अलग मूर्तियां बनेगी, शिव जी के अलग अलग अवतार थे तो शिव जी की अलग अलग मूर्तियां बनेगी, शिव जी के अलग अलग स्थापत्य बनेंगे, उनके रिलेटेड आर्किटेक्चर का निर्माण होगा सर, ठीक है। So we see that Shiva was symbolised by the linga, आपको भी पता होगा सर, ठीक है। एंड शिव जी को बेसिकली इस लिंग और योनि के साथ जोड़ा गया है क्योंकि he is known as the god of energy sir, है ना। And we see at times he is also represented in the human form as well. अब शिव जी को ह्यूमन फॉर्म के रूप में देखोगे तो आप इलोरा की गुफाओं में जाके देखिए, अजंता की गुफाओं में देखिए, अर्धनारेश्वर दिखेंगे आपको, अर्धनारेश्वर शिव पार्वती के साथ में दिख जाएंगे सर, ठीक है।
You will also find Shiv ji in the Nataraj mudra, आपको शिव जी नटराज के आकार के अंदर दिख जाएंगे in some parts of the region sir, getting my point. तो what do we see over here? We see multiple forms, हमको बहुत सारे अलग-अलग आकार और प्रकार दिख रहे हैं जिनके बेसिस के ऊपर से we can say and we can conclude that यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के अवतार ट्रेडिशंस बहुत ही पॉपुलर हुए सर, गेटिंग my point. और यहाँ पे बेसिकली ये जो जितने भी भगवान की मूर्तियाँ बनती थी, जिनकी इमेजेस बनती थी, उनके साथ अलग-अलग शक्तियों को जोड़ा गया, उनके साथ अलग-अलग पावर्स को जोड़ा गया सर, ठीक है। इसके लिए ncert क्या कहता है? All such representations depicted a set of ideas about the deities and their attributes through symbols such as head dress, उनके ऊपर इनफैक्ट मुकुट पहनाया हुआ है, ऑर्नामेंट्स एंड आयुधास, आयुधास का मतलब है वेपन्स। आप देखोगे तो हाथ में शक्ति लेके, वज्र लेके, तलवार लेके, गदा लेके आपको अलग-अलग भगवान दिख जाएंगे सर, ठीक है। They are seated in a particular deity form. In fact यहाँ पे ये लोग बैठे हैं, हाथ में इन्होंने कुछ लिया हुआ है सर, गेटिंग my point, है ना। तो बहुत सारी चीजें आपको यहाँ से दिखेगी, you will find multiple things जो ये ट्रेडिशंस के रूप में डेवलप होती हैं in the ancient India sir, ठीक है। तो क्या देखने को मिला, what do we see over here? As a part of the traditions, as a part of the cultural practices that emerged in the ancient India, और जितने भी इनफैक्ट आपके ये जो कल्चरल ट्रेडिशंस यहाँ पे डेवलप हो रहे हैं, इनके अंदर से हमको एक चीज़ समझ में आ रही है, we are able to understand कि अलग-अलग अवतार डेवलप हुए। ये अवतार के साथ साथ अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो हमको ये भी पता चल रहा है कि इनके अवतारों को अलग-अलग रूप में आइडेंटिफाई किया, अलग-अलग जगह में विष्णु जी को इनफैक्ट पहचाना गया। और इससे बेसिकली फिर, अ, फेस्टिवल्स भी डेवलप होते हैं। जैसे आप देखने की कोशिश करोगे तो, अ, you will find the festivals, uh, dedicated to Vishnu. जैसे एक जतरा होती है दश अवतार को लेके सर, है ना। अ, उसी तौर के ऊपर आपको महाराष्ट्र के अंदर बारी वरकरी करके एक फेस्टिवल मिलेगा जो वरकरी संप्रदाय, अ, सेलिब्रेट करता है, जो पंढरपुर में विठोबा विठल को पूजते हैं। विठल इवेंचुअली विष्णु के ही या कृष्ण के ही अवतार बोले गए हैं सर, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें दिखेगी सर, समझे आप लोग, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए, you try to understand what is happening sir, है ना। कहानी ये है कि ये जितने भी अवतार थे सर, है ना, all this ten incarnations, this incarnations, all this incarnations, इनके जितने भी अवतार है sir, this avatar were actually highlighted और connected to the local deity sir, है ना। They were connected to the local deity and because they were connected to the local deity, यहाँ पे जो स्थानिक भगवान है उसके साथ जोड़े गए हैं, तो उससे क्या हो रहा है सर, है ना, उनकी मूर्तियां बनती है, स्कल्पचर ट्रेडिशंस का डेवलपमेंट हुआ, और ये स्कल्पचर ट्रेडिशंस में अलग-अलग जगह पे आपको इस प्रकार की अवतारों की मूर्तियां देखने को मिलती रहेगी सर, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे ये फोटोग्राफ देख रहे हो सर, ये वाला सर, ठीक है, this photograph है ना, ये फोटोग्राफ आपको दो जगह के ऊपर मिलेगा सर, है ना, प्रिसाइसली। एक तो बहुत ही फेमस जगह है सर, उदयगिरी करके जगह है सर।
अब उदयगिरी आपको एमपी के अंदर दिखेगा, ये एक उदयगिरी आपको उड़ीसा में भी दिखता है, this is not the Orissa वाला उदयगिरी, this is Madhya Pradesh वाला उदयगिरी सर, है ना। और आपको जानकारी होगी कि गुप्ता डायनेस्टी भारत में रूल कर रही थी सर, है ना, गुप्ता डायनेस्टी। और गुप्ता डायनेस्टी कब रूल कर रही थी, तो 320 से लेके 550 सीई तक का पीरियड है, मतलब आज से करीबन 1600 साल पहले उसका डिक्लाइन हुआ था। ये जो गुप्ता डायनेस्टी रूल कर रही है सर, है ना, यहाँ से आपको एक राजा दिखेंगे विक्रमादित्य सर, है ना। चंद्रगुप्त टू का नाम सुना होगा सर आपने। चंद्रगुप्त टू ने इनफैक्ट ये मूर्ति को बनवाया था sir. Chandragupta two actually created this मूर्ति और the image at a place called as Udayagiri. Udayagiri is, is a, a cave temple located in Madhya Pradesh, है ना, जिसमें विष्णु जी की इनकारनेशन है। वेस विष्णु is carrying Bhudevi. Bhudevi का मतलब है अर्थ सर, है ना। सामान्य रूप से आप देखोगे तो आजकल विष्णु जी का आपको इस प्रकार का फोटोग्राफ दिखेगा, उनके नाक ऐसा लंबा दिया है और उसके ऊपर आपको गोल पृथ्वी दिख जाएगी सर, है ना। तो वैसी ही चीज़ यहाँ पे मदर गॉडेस के साथ, अर्थ के साथ हाईलाइट कराने की कोशिश की जा रही है सर, गेटिंग my point, है ना। So we will find an image of earth, आपको एक अर्थ की, पृथ्वी की इमेज दिखेगी यहाँ पे, जो भूदेवी के रूप में आइडेंटिफाई की गई है सर, ठीक है। तो आप देखिए कितने अवतार मिलेंगे सर, है ना। तो आपको एक तो पहले तो ये अवतारों को याद रखना है सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। So you are suppose to understand the different different avatar of Vishnu, and आपको इसके अंदर से आर्ट एंड कल्चर पता होना चाहिए कि क्या-क्या प्रकार के इनफैक्ट यहाँ पे आपको अवतार दिख जाएंगे सर, गेटिंग my point, है ना। तो आपको कृष्ण के रूप में विष्णु दिखते हैं, आपको वामन के रूप में दिखते हैं, वामन मतलब छोटे व्यक्ति के रूप में, ड्वार्फ साइज के रूप में विष्णु दिख जाएंगे सर। आपको परशुराम के रूप में कृष्ण दिख जाएंगे, आपको बलराम के रूप में कृष्ण दिख जाएंगे सर, है ना। आपको मत्स्य, मछली के आकार के शेप के अंदर विष्णु दिख जाएंगे सर, गेटिंग my point, है ना। So you will find multiple है, there are, this is ये वराह अवतार है, ये आपका जो है this is the Varaha अवतार, है ना। तो Vishnu is actually in the boar, boar का मतलब समझ में आता है सर, है ना। तो एक बोर है सर, है ना, आप देखोगे तो ह्यूमन इमेज के साथ है सर। या कभी आपने नरसिंह अवतार देखा होगा सर, है ना, animal and lion and human का फॉर्म है नरसिंह अवतार के अंदर, अगर आपको जानकारी होगी तो you will find the lion image of Vishnu with a human body sir, getting my point, है ना। फिर उसी तौर के ऊपर आपको कूर्म अवतार दिखेगा, आपको परशुराम अवतार दिखेगा सर, है ना। परशुराम जी भी मूलतः से विष्णु के ही अवतार माने गए हैं सर, ठीक है। और फिर वो अलग-अलग संप्रदायों के साथ जोड़े गए, जैसे, अ, ब्राह्मण्स ने ये क्लेम किया कि परशुराम जी हमारे भगवान हैं सर, समझे कि नहीं समझे, गेटिंग my point और नॉट। कृष्ण आप समझने की कोशिश करोगे तो वो कुल देवता के रूप में कंसीडर किए गए, अ, for a community called as the Gwala community sir, है ना। तो ग्वाला कम्युनिटी ने क्लेम किया कि भाई ये हमारे भगवान है, कुल देवता सर, है ना। तो होगा क्या, what will happen sir, है ना, we will see that different incarnations, ये जितने भी अवतार है ना अलग-अलग प्रकार के, They will be claimed by the community as the कुल देवता सर, है ना, क्लेम्ड एज कुल देवता। कुल देवता समझ में आता है सर, है ना। आप देखोगे जितने भी भगवान हैं सर, है ना, वो मूलतः से आप देखिए कि विष्णु जी के साथ ही लिंकअप किए गए। वो कृष्ण हो गए, बलराम हो गए, परशुराम हो गए, मत्स्य हो गए सर, गेटिंग my point, है ना। Everything is considered in the form of Vishnu is image only sir, है ना। तो एवरीवेयर you will see कि विष्णु की वर्शिपिंग भी बढ़ जाती है। Will also find कि यहाँ से ही हमको पता चलेगा कि अलग अलग रूप से हमको यहाँ पे विष्णु जी देखने को मिलेंगे। और विष्णु जी का भी एक अवतार बाकी है जिसे हम लोग कहते हैं दी कल्कि अवतार सर, है ना। और भविष्य में एक ऐसा समय आएगा जब समाज के अंदर बहुत सारी कठिनाइयाँ बढ़ जाएगी, हम लोग कलयुग के अंदर चले जाएंगे, तो Vishnu ji will once again take birth in the form of कल्कि अवतार सर, है ना। तो जब कल्कि अवतार के अंदर विष्णु जी आएंगे सर, गेटिंग my point, है ना, तो वहां से ही हमको फाइनली ये कलयुग से मुक्ति मिल जाएगी। समझे कि नहीं समझे, गेटिंग my point और not. And eventually we will see that इसके बाद फिर से री एग्जिस्टेंस होगा, यूनिवर्स फिर से रिक्रिएट किया जाएगा और उसके बाद हमारा जो जीवन है वो आगे चलता जाएगा सर, गेटिंग my point, है ना। तो आपको इतनी पॉइंट तो पहले पता होनी चाहिए कि भाई क्या इंपॉर्टेंस था ये दश अवतार का। ये दश अवतार के अंतर्गत we find कि अलग अलग प्रकार की मूर्तियां बनी हैं, क्योंकि सबके अपने अपने रिलीजियस बिलीफ थे, सबके अपने अपने रिलीजियस थॉट थे सर, है ना। तो आप देखिए यहाँ पे आपको बोला गया है सर, ठीक है। अब ये दो जगह के ऊपर आपको इस प्रकार की मूर्ति दिख रही है सर, है ना। द वरा और the bore अवतार ऑफ विष्णु जी, है ना, दिख रहा है यहाँ पे। यहाँ पे विष्णु जी का एक फोटो दिया है NCERT के अंदर, Vishnu rescuing the earth goddess, है ना। This is found at Aihole Karnataka sir, ठीक है। अब आप देखिए ये दो जगह के ऊपर आपको वराह अवतार की मूर्ति दिखी है सर, है ना। You will find two places where you will see the Varaha avatar image of Vishnu. कहाँ कहाँ पे आर्किटेक्चर के रूप में बना है, एक तो आपको यहाँ पे दिखेगा एमपी के अंदर सर, उदयगिरी के अंदर, याद रखेगा। In the Udayagiri also which is located in Madhya Pradesh, एक उदयगिरी उड़ीसा में है, that is a Jain cave, जो उड़ीसा में है वो जैन स्थापत्य है सर, ठीक है। ये उदयगिरी मध्य प्रदेश के अंदर है और यहाँ पे आपको चंद्रगुप्त टू के बारे में जानकारी मिलती है। By the way Gupta dynasty जो थी वो Vaishnavism को बहुत पेट्रोनाइज करती थी सर, ठीक है। तो चंद्रगुप्त टू ये इसी को ही विक्रमादित्य कहते हैं, ये राजा अपने आप को विक्रमादित्य कहता है सर, ठीक है, कि भाई मैं बहुत ही पावरफुल शासक हूँ सर, गेटिंग my point. तो ये जो चंद्रगुप्त टू थे जो अपने आप को विक्रमादित्य के रूप में कंसीडर करते हैं, ये चंद्रगुप्त टू ने यहाँ उदयगिरी के अंदर वराह अवतार के अंदर वराह इमेज ऑफ विष्णु आपको दिखेगी। और फिर अर्थ को भूदेवी के रूप में बोला गया है, पृथ्वी को भूदेवी बोला गया है, है ना, पृथ्वी माता है ना हमारी सर, है ना, तो देवी के रूप में कंसीडर किया है। इसी प्रकार की सेम इमेज आपको यहाँ दिखेगी कर्नाटका के अंदर ऐहोले के अंदर सर, है ना, ऐहोले के अंदर सर। अब ऐहोल का इंपॉर्टेंस क्या है, यहाँ पे भी आपको कर्नाटका की अंदर क्या मिल रहा है, you will find Vishnu in the form of Varaha avatar sir, Vishnu in the form of Varaha avatar. अब ये इमेज कब की है, this image belongs to seventh century.
सेवेंथ सेंचुरी में क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि यू विल फाइंड कि कर्नाटका में एक डायनेस्टी है, चालुक्य डायनेस्टी सर। ये चालुक्य डायनेस्टी का रूलर हुआ करता था, चालुक्य डायनेस्टी का जो रूलर हुआ करता था पुलकेशिन टू। तो पुलकेशिन टू के समय की मोस्ट प्रॉब्ली बोली जाती है क्योंकि ये सबसे पावरफुल रूलर था। और यहाँ पे भी आपको विष्णु वराह अवतार के अंदर दिखेंगे सर। अब मुझे आपको ये कन्वे करना है कि जब विष्णु जी की दो सेम प्रकार की इमेजेस दिखती है, one is in the Udayagiri which is in Madhya Pradesh, one is in the Karnataka, that means Vaishnavism was popular in this area. मतलब यह है कि Vaishnavism यहाँ पे पॉपुलर था। विष्णु जी के अलग अलग अवतारों को लोग अलग अलग हिसाब से कंसीडर करते थे और वराह अवतार के अंतर्गत सेम प्रकार की मूर्ति बनती है सर, है ना। The same kind of image Vishnu carrying Bhudevi, mother earth को यहाँ पे लेके आ रहे हैं जमीन के अंदर से निकल के। ऐसे नीचे आप देखोगे तो शेषनाग दिखेगा सर, है ना। तो ऑल दिस थिंग शोज कि the same kind of philosophy and ideology was actually existing at that time. एक ही विशेष प्रकार की स्कूल ऑफ थॉट एग्जिस्ट किया कर रही थी भारत के अंदर और इसी के कारण इस प्रकार की मूर्तियां बनती है, वरना ना बने सर। समझ में आया कि नहीं आया? When the same kind of philosophy exists over a period of time at different different locations, the artist will be making the same. क्योंकि ये जो मूर्ति है ना उदयगिरी के अंदर है, वो बनती है फिफ्थ सेंचुरी में दोस्त, है ना, समझे कि नहीं समझे? वो बनती है फोर्थ सेंचुरी के बाद सर, है ना, थ्री एटी के बाद आप देखोगे तो यू विल फाइंड कि करीबन फोर्थ एंड फिफ्थ सेंचुरी के बीच में बनती है और यहाँ पे सेम इमेज बन रही है। The same kind of image can be found in the South India. मतलब दो सौ साल के बाद भी यहाँ पे एक ही प्रकार की मूर्ति मिल रही है जो आर्किटेक्चर का पार्ट है, जहाँ विष्णु जी को इस तरह से पूजा गया है। मतलब दर्शाता है कि सेम फिलॉसफी में इंडिया बंधा हुआ था। India was actually, I would say, from north to south was having the same kind of religious philosophy. और कारीगरों को पता था कि वहाँ विष्णु जी को वराह अवतार में ऐसा दिखाया गया है, हमको ऐसे ही बनाना है सर, ठीक है। तो आप समझने की कोशिश करें, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड कि ये जितने भी इनकारनेशंस हैं इसके कारण क्या होगा कि हिंदुइज्म पॉपुलर होगा, क्योंकि लोग अपने हिसाब से विष्णु जी को पूजते रहेंगे in different different forms sir, getting a point, है ना। तो आप समझने की कोशिश करिए विष्णु जी के अवतार आपको कहाँ कहाँ दिखे सर। बंगाल में आपको दिख जाएंगे सर, है ना, उड़ीसा के अंदर दिख जाएंगे आपको, आंध्र प्रदेश के अंदर दिख जाएंगे, यहाँ पे अय्यप्पा दिख जाएंगे कृष्णा के अवतार के रूप में सर, महाराष्ट्र में पंढरपुर में दिख जाएंगे, यहाँ वराह अवतार की फोटो है सर, गुजरात के अंदर दिख जाएंगे, द्वारिका दिख जाएगा सर, राजस्थान में नाथद्वारा दिख जाएगा, मथुरा दिख जाएगा। Everywhere you will find some kind of linkages will be there to the idea of Vishnu और कृष्णा, क्योंकि कृष्णा अल्टीमेटली विष्णु के ही अवतार है, राइट सर, ठीक है। तो कहानी क्या चलती है, the story goes on to say People will be worshipping them as per their own religion, people will be worshipping them as per their own belief, people will be worshipping them as per their own thoughts, है ना, उनके जो भी विचार चल रहे हैं उसके ऊपर से। बट इससे फ़ायदा क्या होगा, what will be the advantage sir, है ना? The ultimate advantage will be this only कि ये अपने हिसाब से बहुत पॉपुलर हुए और एक नए कल्चरल ट्रेडिशंस की शुरुआत होती है सर। गेटिंग my point, है ना? सो वी सी that ये जितने भी आपके स्कल्पचर्स है, ये जितनी भी मूर्तियां बनी है सर, है ना, वो मूर्तियों के पीछे अगर आपको देखना है तो आपको उसके लिए पुराण को देखना पड़ेगा। जो मैंने बताया अभी टोटल कितने थे, अठारह पुराण थे। कितने थे? एटीन। महापुराण की बात कर रहा हूँ सर, है ना, they are known as Mahapuran. ऐसे तो और भी लिखे गए हैं बट हम लोग इनको ही याद रखते हैं। By the middle of the first millennium CE, ये कब कंपाइल हुए थे? 500 सीई तक, है ना। मिलेनियम है सर, मिलेनियम का मतलब है एक हज़ार साल, एक हज़ार साल के बीच वाला पीरियड, मतलब 500 का पीरियड है सर, ठीक है ना। मिलेनियम और सेंचुरी के बीच में फ़र्क समझ में आता है कि नहीं आता है? सेंचुरी का मतलब होता है हंड्रेड, समझे कि नहीं समझे? तो मैं आपको कहता हूँ सिक्स सेंचुरी मतलब सिक्स हंड्रेड का पीरियड है। अगर मैं कहता हूँ सिक्स्थ मिलेनियम मतलब सिक्स थाउजेंड का पीरियड है सर। गेटिंग my point, है ना? क्योंकि इतिहास के अंदर काफ़ी बच्चे के साथ तो ये हो रहा है कि they are not able to understand कि ये मिलेनियम और सेंचुरी के बीच में फ़र्क क्या है सर, ठीक है। तो यहाँ पुराणों की बात की गई है। ये जितने भी मूर्तियाँ हैं, आप विष्णु जी की मूर्ति देख रहे हो, या मैंने आपको बताया विष्णु जी के दो सेम प्रकार की मूर्तियाँ भारत के अलग अलग पीरियड में मिलती है सर, ठीक है। उसी तौर के ऊपर आपको शिव जी की मूर्ति दिखेगी, अर्धनारेश्वर की मूर्ति। अर्धनारेश्वर आप देखोगे तो अजंता, अजंता नहीं, इलोरा की गुफाओं में आपको मिल जाती है। इलोरा की केव्स में मिलेगी अर्धनारेश्वर। और इलोरा की केव्स के साथ साथ आप देखिए, you will get the image of Ardhanarishvara in the Elephanta caves, Elephanta की गुफाएं, है ना। तो उसमें भी शिव जी के दोनों प्रकार है, शिव और पार्वती दोनों प्रकार की कहानी आपको मिलेगी सर। गेटिंग my point है। तो ये सब पुराण में है। पुराण की जो भी बातें हैं ना, पुराण की जो भी स्टोरीज है, जो लेमन लैंग्वेज समझ में आता है, क्योंकि पुराण के अंदर आप देखोगे तो कहानियों के बारे में बहुत सारी चीज़ें लिखी गई है सर, है ना। तो Purana were very important to actually develop the knowledge of Veda. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पुराण एक ऐसा साहित्य था जो वैदिक लिटरेचर को इजी लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करवा पाया सर। समझ में आया कि नहीं आया? पुराण एक ऐसा साहित्य है जो वैदिक लिटरेचर के अंतर्गत जो वेदों के श्लोक लिखे गए हैं, बहुत ही हाई फिलॉसफी है, उसको इजीली आइडेंटिफाई किया गया। और यहाँ से फिर क्या बनती है, स्टोरी के ऊपर से स्कल्पचर्स बनने शुरू हो गए, मूर्तियां बननी शुरू हो गई। और ये स्कल्पचर्स और मूर्तियों के अंतर्गत विष्णु, शिव, अलग-अलग अवतारों को अलग-अलग कहानियों के साथ जोड़ा गया। इससे कॉमन मैन की भक्ति और मजबूत हुई सर, इससे कॉमन मैन की भक्ति बहुत मजबूत हुई। यहाँ से ही फिर शुरू होती है भक्ति परंपरा।
क्या शुरू होगा? भक्ति परंपरा की शुरुआत होगी सर। गेटिंग my point, है ना। तो आपको ये चीज़ पहले पता होनी चाहिए कि क्या क्या चीज़ें हैं, किस तरह से यहाँ से स्टोरी मिलती है सर, ठीक है। So meaning of the sculptures ये समझना हो तो आपको पुराण देखना पड़ेगा। मैंने अभी आपको ये पुराण के अंदर ही बताया सर, वराह, वराह अवतार जो है ना विष्णु जी का, वो पुराण के ऊपर तो, तो लिखा गया है सर, है ना। भागवत पुराण आपको दिखेगी सर, है ना। भागवत पुराण में पूरी की पूरी आपको बातें मिल जाएगी सर, गेटिंग my point, है ना। तो you will find Vaman, Vaman Purana है, there is a Purana called as Vaman Purana. Vaman Purana के अंतर्गत आप देखोगे तो विष्णु जी के वामन अवतार की कहानी उसके अंदर मेंशन की गई है, है ना। So the story goes on to say and the whole picture goes on to say कि इसका बहुत इंपॉर्टेंस आपको दिखेगा सर, ठीक है। अब पुराण में क्या लिखा गया है, पुराण के बारे में देखिए सर, ठीक है। They contain much that had been composed and in circulation for centuries, including the stories about the gods and goddesses. मैंने आपको बताया भगवान, देविया, देवों के बारे में जो कहानियां हैं उन सब का कंपाइलेशन किया गया था। Generally they were written in simple Sanskrit verses, मैंने आपको बताया बहुत सामान्य लैंग्वेज में लिखा गया था। Were meant to be read aloud to everybody, including women and Shudras who did not have access to Vedic learning. अब देखिए एक चीज़ आपको बहुत अच्छी दिखेगी सर, ऋग्वेद और बाकी सारे वेद थे बहुत ही हाईली फिलोसफिकल थे, और ऋग्वेद के अंतर्गत ये चीज़ हो रही थी कि because they were highly philosophical तो कॉमन मैन को समझने में बहुत प्रॉब्लम था। दूसरा, वर्ण प्रथा के अंदर थोड़ी बहुत लिमिटेशंस थी। जैसे प्राचीन भारत के अंदर धर्मशास्त्रों का निर्माण किया गया था। स्मृति ट्रेडिशंस के अंदर आप देखोगे ना तो in the Smriti traditions you will find the Dharmashastras getting developed. ये जो धर्मशास्त्रों का निर्माण किया गया था इसमें वर्ण प्रथा को बहुत ही फोकस किया गया है। और फिर उसके बाद धीरे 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 थोड़ी बहुत रिजिडिटी भी आई थी। There was वर्ण रिजिडिटी ऑल्सो, जहाँ पे स्पेसिफिक कार्य किसी समाज के लिए, स्पेसिफिक वर्ण के लिए रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया था। So the Vedic knowledge was actually not passed on to from one generation to other generation for a brief period. पुराण के साथ फायदा ये हुआ कि Purana was actually I would say compiled in a very simple languages, because it was compiled in a very simple languages, और फिर उसको जोर जोर से पढ़ना होता था। So people used to read it out, and इसके कारण क्या होता था कि दो सेक्शंस ऑफ सोसाइटी जिनको पहले ज्ञान नहीं मिल पाता था, खास करके वुमेन को, शूद्रस को, क्योंकि Shudras were actually at times forbidden to learn about the traditions और द कल्चरल ट्रेडिशंस, उससे उन सबको मुक्ति मिल गई सर। गेटिंग my point, है ना। तो इसी के कारण ये हो रहा है कि पुराण का इवोल्यूशन हुआ। ये पुराण के इवोल्यूशन के कारण इनफैक्ट है ना, प्रीस्ट, मर्चेंट, सामान्य व्यक्ति, वुमेन, ये लोग जहाँ जहाँ गए थे उन सबने पुराण के अंदर सब कुछ लिखने की शुरुआत की। So we will find different different ideas were compiled, different different belief were compiled sir, है ना। और इसी कंपाइलेशन के कारण वी सी कि कृष्ण वासुदेव, जिसे हम लोग कृष्ण के रूप में पहचानते हैं, उनको भी पूजा गया over a period of time. उनका भी इनफैक्ट मूर्तियाँ बनती है और उनके रिलेटेड भी आप देखोगे तो नए नए पुराणों का निर्माण किया जाएगा सर। गेटिंग my point, है ना। तो इस तरह से आप समझने की कोशिश करिए। We see in ancient India because of the Puran traditions, the Puranic literature, याद रखेगा Puranic literature sir. ये पुराणिक लिटरेचर के कारण क्या हुआ सर, एक न्यू थॉट डेवलप हुआ, न्यू बिलीफ सिस्टम डेवलप होता है। और ये बिलीफ सिस्टम के तहत भगवान के अलग अलग मूर्तियाँ, अलग अलग अवतार, अलग अलग कहानियों के साथ उनके रिलेटेड जो भी बातें थी वो सब कंपाइल हुई सर। और इससे ही क्या होता है, आज का मॉडर्न डे हिंदुइज्म का ग्रोथ हुआ। Over a period of time यही मूर्तियों को फिर टेम्पल्स के अंदर बनाने की शुरुआत होती है। जैसे आप यहाँ पे देखिए तो you will find the image of Durga is found somewhere in Mahabalipuram sir, है ना। तो आप देखोगे तो दुर्गा माता की आपको एक इमेज दिखेगी यहाँ पे बीच के अंदर, if you can see over here sir, है ना। तो बेसिकली महिषासुर मर्दिनी के रूप में आपको यहाँ पे दुर्गा माता दिखेगी। You will find Durga mother goddess Durga, Durga ji sir, है ना। तो आपको इस तरह से दिख रही है, गेटिंग my point, Mahishasura Mardini के रूप में, क्योंकि असुर का वध करना है सर, है ना। तो जो देव थे वो बेसिकली दानवों का वध करेंगे, सोसाइटी के अंदर ऑर्डर क्रिएट करेंगे, वही कहानी पूरे पुराण के अंदर लिखी गई है सर, है ना। उसी बेसिस के ऊपर से we find and we come to know that they became very integral part of the, uh, I would say cultural traditions, getting my point, है ना। और यहाँ से फिर क्या होगा कि अलग-अलग प्रकार की कहानियाँ इंक्लूड की गई, स्कल्पचर बने, और यही स्कल्पचर से क्या होगा सर, है ना, we find temple architecture will be developing sir, समझे कि नहीं समझे। फिर उसके बाद मंदिरों का स्थापत्य बनने की शुरुआत हुई, एंड वहाँ से ही हमको पता चलता है कि कॉमन मैन के साथ भक्ति की परंपरा डेवलप हो जाएगी सर, समझे आप लोग, ठीक है ना। तो भक्ति आर्ट, भक्ति कल्चर, भक्ति, भक्ति परंपरा की शुरुआत होती है, भक्ति ट्रेडिशंस की शुरुआत हो जाएगी सर, गेटिंग my point, है ना। तो ये पूरी की पूरी कहानी है। आप देखिए कहाँ वेद, आप देखिए एक फ्लो चार्ट बनाते हैं सर, है ना, जाते जाते रिवीजन करते हैं, वरना तो आपको समझ में नहीं आएगा आज का क्लास फिलोसफी गया है, क्योंकि अभी तक buddhism में थे, उसके पहले हमने फिलोसफीज की बात की थी। फिलोसफी में भी मैंने आपको वे अज्ञानवाद की बात की, मैंने आजीविका की बात की, आ, मैंने आपके साथ बात की रिगार्डिंग मकाली गोसाल की, मैंने आपको लोकायतवाद की, अजित केसंबकली की बात की, संजय बेलीपुत्र की बात की सर, है ना। आज हिंदुइज्म के ऊपर, पुराण के ऊपर लेके आया हो सर, ठीक है। तो आप देखिए कि क्या हो रहा है सर, है ना। As a part of the Puranic development of Hinduism, Puranic Hinduism जिसे हम लोग पहचानते हैं, ये कैसे बन के आया सर, ठीक है ना, ये कैसे डेवलप हुआ, गेटिंग my point. तो शुरुआत तो इसकी वैदिक एज में ही हो जाती है। वैदिक एज के अंतर्गत जो ऋग्वेद के अंदर जो श्लोक लिखे गए थे, वो श्लोक के अंदर विष्णु जी को भी डेडिकेटेड श्लोक मिल जाता है सर, है ना। Vishnu ji was worship as a god in the Vedic period as well, but it was very tough for him और I would say the common man to understand the shloka. समय धीरे धीरे आगे गया, 600 बीसी तक का पीरियड आपको मिलेगा।
600 बीसी से जैसे जैसे समय आगे गया तो इसके अंदर से और लिटरेचर बना, बहुत सारी फोक स्टोरीज इंक्लूड होती है सर, है ना। फोक स्टोरीज के साथ साथ आप देखोगे कि जो नॉलेज था वो नॉलेज का एक्सपांशन हुआ। जो प्रीस्ट था वो प्रीस्ट ने, पंडित वर्ग जो था, खास करके ब्राह्मण थे सर, है ना, उन्होंने अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर किया सर, है ना। उसके बाद ट्रेडर्स एंड मर्चेंट्स थे सर, है ना, जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर रहे थे, उन्होंने बहुत सारे फोक कल्चर को हाईलाइट किया सर, गेटिंग my point, है ना। और उन सब के कंपाइलेशन होते होते क्या हो रहा है सर, है ना, by 500 CE, by 500 CE what do we see? There was merger and, uh, we can say there was some kind of mixture of the religious belief and the cultural traditions, है ना। So we can say there was a merger and there was a mixture of cultural traditions, mixture of cultural traditions, different parts of the country. And इसी के कारण क्या हुआ सर, है ना, ये जो विष्णु जिनको इनफैक्ट है ना वैदिक काल में आर्य भी पूजा करते थे, बहुत लिमिटेड इनकी पूजा होती थी, वो धीरे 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 क्या पता चल रहा है सर, है ना, एक बहुत ही सुप्रीम गॉड की एंटिटी के रूप में आ गए सर, है ना, वो सेवियर के रूप में आ गए। और ये सेवियर के रूप में विष्णु जी आए, ये सेवियर के रूप में इनफैक्ट शिव जी आएंगे, ये सेवियर के रूप में आपको बेसिकली गॉडेसेस दिखेगी। गॉडेसेस के अंदर आप देखोगे देवियाँ दिखती है, मैंने आपको बताया एग्जाम्पल के रूप में दुर्गा माता है या पार्वती है सर, है ना, इनकी अलग अलग प्रकार की पूजा होने की शुरुआत हुई और फिर इन्हीं के ही अलग अलग अवतार बने सर, है ना। ये डिफरेंट इनकारनेशंस के रूप में इनको और पॉपुलराइज किया गया, इनको बेसिकली पुराण के लिटरेचर के अंदर कंपाइल किया गया sir, they were compiled in the Purana literature. And what do we see over here, we come to know that इसी के बाद से इनकी इमेजेस बनने शुरू हुई और ये इमेजेस से क्या हो जाता है, टेम्पल्स बनने शुरू हो गए सर, गेटिंग my point, है ना। तो आप देखिए कि how the development of Hinduism is taking place contemporary to the Buddhism sir. तो जब buddhism डेवलप हो रहा था, अब buddhism की कहानी आप देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है सर, ठीक है। 600 बीसी में भी बुद्धा का ही पीरियड था, the period between 600 BC sir, है ना, 600 बीसी में बुद्धा का पीरियड था कि नहीं था सर, है ना, ये महावीर का पीरियड था कि नहीं था? यस, मैं कहूँगा कि it was a period of Mahavir and Buddha as well sir. 500 C तक आते आते buddhism में महायान हीनयान का डेवलपमेंट हुआ था सर, है ना, महायान, हीनयान, वज्रयान, इन सब का डेवलपमेंट हुआ था कि नहीं हुआ था सर, है ना। इसी पीरियड के अंतर्गत आप देखोगे तो बुद्ध की इमेजेस भी बन रही थी, बुद्ध की मूर्ति अभी बन रही है सर, है ना, और इनका आर्किटेक्चर भी बन रहा था, the Buddhist architecture was also growing up at that time sir, getting my point, है ना। बट ये पीरियड में हमको दिख रहा है कि there was revival. Revival का मतलब क्या है कि आज का जो हिंदुइज्म है उसका फिर से ग्रोथ होने की शुरुआत हुई, क्योंकि इनको अलग अलग रूप से, अलग अलग आकार में, अलग अलग जगह में पूजने की शुरुआत होती है। क्यों होता है? क्योंकि पुराण का कंपाइलेशन हुआ था। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और इसी अंतर्गत अलग अलग अवतार बने, अलग अलग मूर्तियाँ बनी। ये मूर्ति भी कहाँ कहाँ बनती है, मैंने आपको अभी बताया कि एक ही प्रकार की मूर्ति विष्णु जी को अलग अलग अवतार के अंदर उदयगिरी में भी पूजा गया है वराह अवतार के रूप में। या इनको आप देखने की कोशिश करोगे, यहाँ कर्नाटका में एहोल करके जगह है, ऐहोले कहते हैं सर, है ना। पुलकेशिन टू करके राजा आपको दिखेगा कर्नाटका के अंदर सर, है ना। वो भी विष्णु जी को वराह के रूप में वर्शिप करेगा सर, है ना। तो आप देखिए इसमें इसमें राजा की वो भी दिख जाएगी, इसमें राजा की जो कल्चरल थॉट है वो भी इसके अंदर से इंक्लूड हो जाती है सर, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी कहानी यहाँ पे आपके हिंदुइज्म के रिलेटेड थी कि प्राचीन भारत में 600 बीसी से लेके 600 सीई तक आप देखने की कोशिश करोगे किन किन प्रकार के कल्चरल ट्रेडिशंस बने, और ये कल्चरल ट्रेडिशंस में over a period of time temples बनने की शुरुआत होगी। अब टेम्पल्स कैसे बनेंगे, टेम्पल्स किस तरह से बनेंगे, टेम्पल्स में किस किस भगवान को रखा जाएगा सर, है ना, उन सब के ऊपर कल के क्लास में डिस्कस करेंगे सर, ठीक है। So tomorrow most probably will be concluding this chapter, ये चैप्टर को हम लोग कंक्लूड करेंगे और फिर ये मंदिरों के ऊपर मैं आऊँगा सर, है ना। अब एक बच्चे कमेंट के अंदर कल पूछ रहा था कि सर ये क्या आप ऑप्शनल के हिसाब से पढ़ा रहे हो या जीएस के हिसाब से पढ़ा रहे हो, अब जैसा समझे वैसा सर, ठीक है। ये एक्चुअली जीएस के हिसाब से हो, ऑप्शनल में तो इससे डेप्थ में जाना पड़ता है। Purana as a source of secular literature, Purana as a source of religious literature, Purana was compiled to take the idea of Vedic culture and Vedic thought to common man in a easy way, do you agree और नॉट, ये तो सब ऑप्शनल के क्वेश्चन आते हैं सर, ठीक है। जीएस में आपको ये क्वेश्चन आ चुका है सर, है ना, आपको आया हुआ है कि विष्णु जी का वराह अवतार की मूर्ति कहाँ पे लोकेटेड है, दोनों जगह के ऊपर से क्वेश्चन आया था। ए होल के अंदर भी पूछी गई थी और दूसरी मैंने आपको बताई ना ये वाली उदयगिरी सर, है ना, एमपी के अंदर एक उदयगिरी यहाँ पे भी है सर, है ना। There is one more Udayagiri which is in Odisha, which is in Odisha and it's a Jain cave, वो जैन केव है, वो जैन गुफा है सर, है ना। खारवेल करके राजा हुआ करता था पोस्ट मॉडर्न इंडिया के अंदर, उसने बनवाई थी सर, है ना, ये उदयगिरी। पर ये एमपी वाली उदयगिरी है जहाँ पे विष्णु जी आपके वराह अवतार के रूप में मिल जाएंगे। खैर, तो ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं हिंदुइज्म को लेके भी कि भाई इंडियन सोसाइटी है, इंडियन कल्चर है, इसका डेवलपमेंट आप पकड़ने की कोशिश करिए तो बहुत ही आ, मैं कहूँगा लंबे समय के बाद इनफैक्ट डेवलप हुआ है सर, है ना, गेटिंग माय पॉइंट। और इसकी अपनी खुद की ही एक मैं कहूँगा कि लॉन्ग जर्नी है सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो इसी प्रकार की अगर आप चाहते हो कि जो तैयारी है आप करना चाहते हो तो आप हम लोग के साथ जुड़ सकते हो on the Unacademy plus platform. मैंने आपको पहले भी कहा है कि विल नॉट डिसअपॉइंट यू. आपकी सिलेक्शन की इनफैक्ट है ना हमको ज़्यादा चिंता होती है, आपकी सिलेक्शन की हमको ज़्यादा फिक्र भी होती है, तो आप ज़रूर से हमारे साथ जुड़िए, अपनी प्रिपरेशन को पुश करिए।
नई नई बैचेस हम लोग लॉन्च कर रहे हैं और मेरी अभी ही जस्ट मॉडर्न इंडिया की बैच हमने शुरू की है। It's a very comprehensive course and you are most welcome to attend that. बहुत मज़ा आएगी, आप ज़रूर से हमारे साथ जुड़िएगा सर, है ना। You will enjoy this preparation as well. खैर आज यहाँ पे इस सेशन को कंक्लूड करते हैं। आप मिलिए हमको लाइव क्लास के अंदर, रेज और हैंड ज़रूर करिएगा क्योंकि उससे हम लोग ऑडियो इंटरेक्शन भी कर पाएंगे सर, है ना। तो सबसे बेस्ट पार्ट हमारे सब्सक्रिप्शन का यही है कि आप हमारे साथ जुड़ तो पाओगे, बात भी कर पाओगे, और वैसा नहीं कि खाली और खाली आप खाली टाइप करोगे और फिर हम जवाब देंगे। नो माय फ्रेंड, आप रेज योर हैंड करिए, सीधा और सीधा हमारे साथ ऑडियो डिस्कशन करिए जो यूट्यूब के ऊपर पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो आज यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। Please like, share and subscribe to this platform. I will see you in the next session. Till then keep studying. All the best. God bless you and Jai Hind.